Lallantop Chunav Yatra powered by Mangaldeep. प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
लल्लनटॉप की चुनाव यात्रा Assam के Barpeta जिले में है और फिलहाल हम खड़े हैं Brahmaputra नदी के अंदर। जी हाँ, ये Brahmaputra नदी ही है और यहाँ से जब बारिश के दिन होते हैं तब नद बहने लगता है। और आप यकीन नहीं मानेंगे, ये जगह अब से कुछ साल पहले तक के, कुछ ही साल पहले तक के यहाँ पे एक पूरा गांव आबाद हुआ करता था, जहाँ पे अब इस तरह के बैरन सैंड बार्स बचे हुए हैं। यहाँ पे कोई पैदावार नहीं होती है, नदी का ये पूरा इलाका है। और जब जैसे ही पानी बढ़ेगा, अभी से दो महीने बाद बारिश होने लगेगी यहाँ पे, तो ये पा, इलाका पानी के अंदर चला जाएगा। यहाँ पे क्या-क्या होता था और अब यहाँ क्या हाल हो गया है, ये हम आपको बताएंगे। आलमीन के साथ हम यहाँ पे आ गए हैं। आलमीन, यहाँ पे पहले कौन सा गांव था? दादा गाड़ी बंद कर लीजिए थोड़ी देर के लिए।
यहाँ पे आ, पहले बालाजान, अभी भी बालाजान है, लेकिन ये यहाँ पे लोग रहते थे।
हाँ,
और मेरा जो बर्थ प्लेस है, मेरा खुद का बर्थ प्लेस है, वो सामने वाले जो, हाँ इसको पीछे देख लीजिए, वो वो जो घर है उसके सामने मेरा बर्थ प्लेस है और उसको Bagbar पथार बोलते थे, ठीक है।
इसके पीछे आ जाते हैं। दादा ने कैमरा देख के <laughs> उन्होंने यहीं रोक दी।
इसको बालाजान बोलते हैं और उसको पहले सातमुखी है, ठीक है। और इसके बाद रोमारी है, वो आगे सामने वाला की रोमारी है। मतलब यहाँ पे हम लोग रहते थे और मेरा जन्म भी यहीं पर हुआ था, लेकिन यहाँ पे अभी 20 साल से मतलब नदी में चला गया। 2003 में ये सब के सब Brahmaputra के बीच चला गया।
मतलब 2003 में बाढ़ आई थी तब ये इलाका कटा और अब नद यहाँ से बहता है।
हाँ,
दादा आप भी यही सी इलाके में रहते हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम साइदुल खान।
अच्छा, क्या करते हैं दादा आप?
हम कृषि कृषि काम करता हूँ।
खेती का, खेती करते हैं। आपका गांव कहाँ पे था दादा?
हमारा गांव नब्बे नंग सोनाबाड़ी गाँव पंचायत अंतर्गत बालिकुरी गांव।
अच्छा, ये तो वो गांव आज भी है या फिर वो भी नद के अंदर चला गया है?
नदी तो गया था, था
हम्म।
अभी सर में है।
अच्छा, क्या क्या दादा क्या कह, उनसे आप उनसे समझ लीजिए और फिर हमें बता दीजिए।
मतलब इनका घर पहले नदी में चला गया, ठीक है। Brahmaputra से ये तोड़फोड़ गया था। आपका घर कितने साल पहले मतलब नदी में चला गया था?
तो हमारा घर नाइन्टी सिक्स में, नाइन्टी सिक्स नहीं, हमारा घर Brahmaputra नदी में एट्टी फोर में चला गया। Ninety
1984 में इनका घर
उन्नीस सौ चौरासी में इनका गांव बह गया और उस, एक तरह से नदी ने, नद ने कटाव कर दिया और अब वहां से भी और
ninety eight, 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 ninety, one ninety eight फिर सर
नाइनटीन मतलब 1984 में जब नदी में चला गया, उसके बाद ऐसे करके चार उठता है।
हम्म,
मतलब ये जो आप दिख रही है, ये अगर यहाँ से नदी बहेगा, बहने के बाद 5-10 साल से फिर ये उठ जाएगा, मतलब मिट्टी आके ये उठ जाएगा और यहाँ पे रहने के लिए मतलब ठाई हो जाएगा, मतलब लोग यहाँ पे रह सकती है।
हम्म, हम्म, हाँ।
और क्या होगा, मतलब Brahmaputra किसी साल किसी भी यार सबके सब उठा ले जा सकता है।
मतलब आपका गांव पहले एक जगह पे था, वहाँ पे नद आया, Brahmaputra आया, उसने आ, उस जगह में कटाव कर दिया और आप दोबारा जाके बसे ऐसी जगह जहाँ नदी के अंदर से ज़मीन अब बाहर आई है एक तरह से, जहाँ से जो इलाका छोड़ दिया है, और वहाँ पे भी अभी ये बाढ़ की समस्या है।
हम्म,
है बाहर का समस्या है।
हम्म, समस्या है।
ये लोग अभी छः महीने ऐसे गाड़ी से चल रहा है, चल सकता है, ठीक है, और छः महीना ये नाव से मतलब बोट से बिना कोई किसी का काम नहीं चलता है। ये पूरे के पूरे नदी हो जाएगा, सागर जैसा हो जाएगा।
हमारे लिए भी ये समझना बड़ा मुश्किल था, आंखों पर हमें भी यकीन नहीं हुआ। जब उन्होंने हमें समझाई यहाँ की ज्योग्राफी तब समझ में आया कि ये दरअसल Brahmaputra के अंदर की ज़मीन है और अब यहाँ से नद बहता है। पानी फ़िलहाल जो नदी का है वो काफ़ी दूर है यहाँ से, आप लगा लीजिए 500-700 मीटर दूर से जो बहने वाली धाराएं हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये ज़मीन पूरे समय सूखी रहेगी या यहाँ पे कोई डेवलपमेंट हो सकता है, रोड बन सकता है। जैसे ही पानी उठेगा, बहुत लो लाइंग एरिया है Barpeta का, जैसे ही पानी उठेगा ये पूरा इलाका नदी के अंदर चला जाएगा। और यही एक वजह है कि जिसे चौर कहते हैं यहाँ की भाषा में, चार कछार। तो अब ये एक बैरन चौर है जिसके अंदर ये रेतीली ज़मीन है, इस पे इस पे आप कुछ कर नहीं सकते हैं, इस पे घर नहीं आप बना सकते हैं, इस पे आप खेती नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ जिसका भी घर रहा होगा, एक व्यक्ति तो हमने आपको दिखा दिया, उसके पास में कोई ऑप्शन नहीं था यहाँ से उठ के कहीं और जाने का, उसे कहीं जा कर के बसना ही पड़ेगा। और तभी उस तरह का टकराव आपको देखने को मिलता है। जो ये एविक्शन वाला पूरा इशू है उसका एक बहुत बड़ा एंगल है कि लोगों की ज़मीन नदी में चली जाती है तो फिर वो जा जहाँ जाएंगे तो या तो वो किसी प्राइवेट लैंड पर अपना बसेरा खोजते हैं, आ, कुछ लोग उन्हें ठग लेते हैं पैसे लेकर के, या तो फिर वो government land जो खाली होती है वहाँ पर बसते हैं। और जब भी इन दोनों स्थितियों में इविक्शन की तलवार इनके ऊपर लटकती रहती है, सरकारें आती रहती हैं, जाती रहती हैं, अलग अलग पार्टीज़ के कैंडिडेट्स जीतते रहते हैं, लेकिन ये एक परमानेंट प्रॉब्लम है Barpeta ज़िले में। कुछ धुबरी ज़िले में भी इस तरह की समस्याएं आती रहती हैं कि फिक्स नहीं है कि नदी कहाँ से बहेगी, इसीलिए जो लोग हैं उन्हें अपना पता बदलते रहना पड़ता है, लेकिन दस्तावेज़ों में उनका पता नहीं बदल पाता है और तब उन्हें एविक्ट कर दिया जाता है। इस तरह की और स्टोरीज़ Brahmaputra के इस घाटी से लाने के हमारे प्रयास लगातार जारी रहेंगे। उन सबको अगर आप देखना चाहते हैं तो लल्लनटॉप के साथ बने रहिए। Barpeta ज़िले में Brahmaputra नदी के इस चौर से Prashant के साथ मैं हूं निखिल, आप देख रहे हैं The Lallantop की चुनाव यात्रा।